Welcome students and all the viewers. Uh, it's Muhammad Arafat Khan and you're watching my YouTube channel. चलें जनाब स्टार्ट करते हैं या यूँ कहें कि कंटिन्यू करते हैं हमारे चैप्टर heat and temperature को। Heat और temperature का इंट्रोडक्शन पढ़ने के बाद उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम लोग जो है अब आगे जाकर temperature के स्केल्स की बात करेंगे, यानी कि scales of temperature को डिस्कस करेंगे। तो ये रही आज की वीडियो जिसमें हम लोग scales of temperature को डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। और जो हमारे पास scales of temperature मौजूद होते हैं, मैंने ऑलरेडी इनकी हेडिंग्स लिखी हुई हैं। जैसे हमारे पास सबसे पहला स्केल मौजूद है Celsius और सेंटीग्रेड स्केल, सेकंड पे लिखा हुआ है Fahrenheit स्केल, और थर्ड पे हमारे पास लिखा हुआ है kelvin और आ, या फिर एब्सोल्यूट स्केल। तो इन तीनों स्केल्स को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहले हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि इन तीनों स्केल्स में फ़र्क क्या होता है, इनके पॉइंट्स का क्या फ़र्क होता है, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इनकी कन्वर्जन्स को कि अगर आपको किसी भी एक स्केल से दूसरे स्केल में कन्वर्ट करना हो वैल्यू को, तो स्केल्स को कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास जो इक्वेशंस होती हैं, फॉर्मूला होते हैं, वो कहां से बनते हैं, डेरिवेशन क्या होती है, उनके ग्राफ्स क्या होते हैं, तो उसको डिस्कस करेंगे। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं इनके इंट्रोडक्शन से। तो सबसे पहले मैं काम ही करता हूं, आपको बताता चलता हूं कि हाँ भाई ये जो स्केल्स हैं वो किस किस साइंटिस्ट ने इन्वेंट किए, ठीक है। तो सबसे पहले काम ही करते हैं, मैं यहां पर लिख देता हूं पॉइंट किसका, celsius scale का या सेंटीग्रेड स्केल का। तो भाई इन्वेंटेड बाय, सबसे पहले इन्वेंटेड बाय, इन्वेंटेड बाय भाई जिस साइंटिस्ट ने ये celsius scale इन्वेंट किया था, बेसिकली जो Celsius है वो साइंटिस्ट का ही नेम है, ये पर्सन का नाम है। इसी तरीके से Fahrenheit ये भी साइंटिस्ट का नेम है, पर्सन का नाम है। और जो kelvin है वो भी बेसिकली एक पर्सन का यानी कि साइंटिस्ट का नाम है। तो हमारे पास मौजूद है एंडर्स Celsius, यह आ गया हमारे पास साइंटिस्ट, सॉरी साइंटिस्ट, Celsius का साइंटिस्ट बन गया ये, है ना, खैर कभी कभी हो जाता है। तो भाई ये स्केल साइंटिस्ट जो है वो इन्वेंट करने वाला जो साइंटिस्ट था वो था एंडर्स Celsius. अच्छा, इसके बारे में हम लिख देते हैं invented by, this scale was invented by, invented by Daniel Gabriel Fahrenheit. ये इसका कंप्लीट नेम है कि इस साइंटिस्ट ने इस स्केल को इन्वेंट किया था, और वो जनाब थे लॉर्ड kelvin. लॉर्ड kelvin अगर आपको याद हो तो हम जब सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं, या हम पढ़ेंगे, मैं आपको पढ़ाऊंगा ना, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में हमारे पास एक होती है क्लॉजियस स्टेटमेंट और एक होती है Kelvin statement, Lord Kelvin statement, है ना, ये वही साइंटिस्ट है, kelvin स्टेटमेंट। तो यहां पर लिख देंगे invented by, invented by Lord Kelvin.
Lord of the Rings है ना, मूवी भी है, खैर लॉर्ड kelvin. तो ये साइंटिस्ट आ गए, किस किस साइंटिस्ट ने कौन सा स्केल इन्वेंट किया था। अच्छा, अब चलते हैं, अ, इसकी बेसिकली और बाकी डिटेल्स की तरफ। देखो जो स्केल्स होते हैं, ये scales of temperature जो है वो किसी भी थर्मामीटर के अंदर होते हैं, यानी कि आप यूं कह लो कि थर्मामीटर जो है या तो वो celsius scale होगा उसके अंदर, या फिर वो जो थर्मामीटर है वो मेजर करता होगा Fahrenheit स्केल, यानी कि Fahrenheit, अ, थर्मामीटर होगा, या फिर हमारे पास वो kelvin होगा, ठीक है। तो जब हम थर्मामीटर की बात करते हैं तो याद रखिएगा किसी भी स्केल के दो फिक्स पॉइंट्स होते हैं, किसी भी स्केल के दो फिक्स पॉइंट्स होते हैं। एक फिक्स पॉइंट को हम कहते हैं lower point, अ, लोअर फिक्स पॉइंट, और एक पॉइंट को हम कहते हैं अपर फिक्स पॉइंट, ठीक है। लोअर फिक्स पॉइंट का एक नाम और होता है, इसको हम कहते हैं फ्रीजिंग पॉइंट, और अपर फिक्स पॉइंट का एक नाम और होता है जिसको हम कहते हैं boiling पॉइंट। चलो ये भी लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक काम ही करता हूं कि मैं यहां पर स्केल्स को ड्रॉ कर देता हूं सबसे पहले। तो भाई सबसे पहले एक काम ही करता हूं, मैं यहां पर स्केल को ड्रॉ करता हूं। कौन सा वाला, Celsius की, अ, अंडर, अ, ड्रॉ कर रहा हूं, इसका मतलब ये celsius scale होगा, ऑब्वियस सी बात है। ये आ गया हमारे पास एक स्केल। भाई स्केल का मतलब ये थोड़ी कि मैं पूरा कोई थर्मामीटर ड्रॉ कर रहा हूँ, मैंने बस एक स्केल बना दिया, समझ जाइएगा कि कौन सा स्केल है, Celsius. Fahrenheit के अंडर ड्रॉ कर रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है ये वाला जो स्केल होगा ये कौन सा वाला होगा, ये हो जाएगा हमारे पास Fahrenheit स्केल। और kelvin के अंडर ड्रॉ कर रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है ये कौन सा स्केल हो जाएगा हमारे पास, ये स्केल हो जाएगा हमारे पास kelvin scale. तो हमारे पास ये तीन स्केल्स मौजूद हैं। सबसे पहले अब काम ही करते हैं कि हम यहाँ पर इनके फिक्स्ड पॉइंट्स को मेंशन कर देते हैं। जो फिक्स पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, एक होता है अपर फिक्स पॉइंट और एक होता है लोअर फिक्स पॉइंट। और ये फिक्स पॉइंट्स क्या होते हैं इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले काम ही करता हूँ, इस वाले को थोड़ा सा मैं आगे करके बनाता हूँ Celsius वाले को, ताकि मैं यहाँ पर इसके, इससे रिलेटेड पॉइंट्स लिख सकूँ। तो जनाब ये रहा Celsius वाला स्केल, ये Celsius वाला स्केल है, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले हमारे पास मौजूद है, आ, ये रहा, इस पॉइंट को हम कह देते हैं, ये आ गया किसी भी स्केल का upper fix point, upper fix point. तीनों को एक साथ मैं बना रहा हूं, मैच कर रहा हूं। ये आ गया तीनों का अपर फिक्स पॉइंट और ये आ गया तीनों का लोअर फिक्स पॉइंट। आप बोलेंगे सर ये लोअर तो नहीं है तो मिडिल बन रहा है, तो जनाब ये लोअर पॉइंट ही है एक्चुअली। ये दो फिक्स पॉइंट होते हैं, उसके बाद हमारे पास एक और पॉइंट आता है जिसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट पॉइंट या एब्सोल्यूट जीरो। तो वो ये वाला पॉइंट होता है, लेट सपोज, जिसको मैं सबसे नीचे बना देता हूँ, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास इन तीनों स्केल्स का एब्सोल्यूट जीरो। ये थोड़ा सा नीचे निकल रहा है, इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं। ये आ गया हमारे पास एब्सोल्यूट जीरो, ठीक है। खैर, अच्छा, सबसे पहले काम ये करते हैं, इनको पॉइंट्स दे देते हैं। ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट के साथ मैं लिख दूंगा लो, सॉरी, अपर फिक्स पॉइंट। इस पॉइंट का नाम क्या होगा, अपर फिक्स्ड पॉइंट। और जाहिर सी बात है किसका है, डिग्री Celsius, Celsius scale है। ये वाला कौन सा है, डिग्री Fahrenheit, ये Fahrenheit स्केल है। और ये वाला कौन सा है, kelvin, ये kelvin scale है। डिग्री लगता है सिर्फ Celsius और Fahrenheit के साथ, क्योंकि ये दोनों प्रैक्टिकल स्केल्स हैं, वो प्रैक्टिकल नहीं है तो उसके साथ हम kelvin नहीं लगाते, सॉरी डिग्री नहीं लगाते, इट जस्ट kelvin. अच्छा खैर आगे चलते हैं। अपर फिक्स पॉइंट का एक नाम और होता है, इसको हम कहते हैं boiling पॉइंट या स्टीम पॉइंट, स्टीम या फिर boiling पॉइंट।
अच्छा, boiling पॉइंट किसका? Boiling point of water, boiling point of water, ठीक है। तो ये नाम आ गया इस वाले पॉइंट का, फिक्स पॉइंट का। तो मैं कहूंगा यही फिक्स पॉइंट, अ, Celsius में भी है, यही फिक्स पॉइंट Fahrenheit में भी है और यही फिक्स पॉइंट kelvin के अंदर भी मौजूद है। इसी तरीके से ये लोअर फिक्स पॉइंट है, इसका नाम लिख देता हूं मैं, lower fixed point, lower fix point ये वाला। और इसका दूसरा नाम होता है, हम इसको हम कहते हैं, अ, आइस पॉइंट या फिर freezing पॉइंट, freezing पॉइंट। और किसका? Point of water, of water. तो जनाब ये जो मैंने लाइन बनाई है जो सबको मैच करती हुई जा रही है, इंटरसेक्ट करती हुई जा रही है, तो ये वाली जो लाइन है ये डिफ-, अ, मतलब डिफाइन कर रही है सबके अपर पॉइंट्स को, और ये वाली लाइन जो जा रही है सबको क्रॉस करती हुई, ये वाली लाइन डिफाइन कर रही है किसके? सबके लोअर पॉइंट्स यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट। और किसका? freezing पॉइंट water का, और किसका boiling पॉइंट? water का। अच्छा, सबसे लास्ट में ये जो लाइन है इसको हम कहते हैं absolute zero, absolute zero, perfect zero. ये वाली लाइन जो है इस, ये सब की कहलाएगी एब्सोल्यूट जीरो। अब एक काम ही करते हैं, इनके पॉइंट्स लिखना स्टार्ट करते हैं। याद रखिएगा celsius scale का जो अपर पॉइंट होता है, जो फिक्स पॉइंट होता है, जो boiling पॉइंट होता है, जो स्टीम पॉइंट होता है, जो भी आप कहना चाहो, वो हमेशा मौजूद होता है 100 पर, 100 डिग्री Celsius. इसी तरीके से जो Fahrenheit का अपर पॉइंट होता है वो होता है 212 डिग्री Fahrenheit. इसी तरीके से जो kelvin का होता है वो होता है 373.15 kelvin. ठीक है, तो ये तीनों के अपर पॉइंट्स आ गए। Celsius का अपर पॉइंट लिखा हुआ है, अ, 100 डिग्री Celsius, अ, Fahrenheit का लिखा हुआ है 212 डिग्री Fahrenheit और kelvin का लिखा हुआ है 373.15। अच्छा, अप्रोक्सीमेटली इसको हम क्या बोल देते हैं, सिर्फ 373 kelvin कह देते हैं। खैर, अब चलते हैं लोअर फिक्स पॉइंट, यानी कि अब इनके फ्रीजिंग पॉइंट क्या है। भाई वाटर जो है वो celsius scale के मुताबिक कब फ्रीज होगा? जब temperature कितना होगा? 0 डिग्री Celsius. जब कितना होगा? 0 डिग्री Celsius. तो ये Celsius का लोअर पॉइंट है, लोअर फिक्स पॉइंट। हाँ, Fahrenheit की बात करेंगे तो जो, अ, पानी है वो फ्रीज कब होगा या जो आइस है वो मेल्ट कब होगी, तो आप बोलेंगे इसका जो लोअर फिक्स पॉइंट होता है वो होता है 32 डिग्री Fahrenheit, Fahrenheit का लोअर फिक्स पॉइंट। और kelvin के मुताबिक जो लोअर फिक्स पॉइंट होता है वो होता है 273.15 kelvin. तो ये तो आ गए इन तीनों स्केल्स के क्या, लोअर एंड अपर पॉइंट्स। ये सारे के सारे लोअर पॉइंट्स आ गए सारे स्केल्स के, यानी कि इसको हम कहते हैं, ये जो रेंज है इस वाली रेंज को हम कहते हैं ये फ्रीजिंग पॉइंट है वाटर का, या यूं कह लो कि मेल्टिंग पॉइंट है आइस का। ठीक है, अच्छा ये जो लाइन है सबकी इसको हम कहते हैं अपर फिक्स पॉइंट, या यूं कह लो कि boiling पॉइंट ऑफ water या स्टीम पॉइंट water का। जब वाटर जाहिर सी बात है स्टीम बन रही होती है तो ये उसका पॉइंट आ जाता है। अच्छा, अब सबसे लास्ट में एब्सोल्यूट जीरो, एक ऐसा temperature जिसमें अकॉर्डिंग टू चार्ल्स लॉ, है ना, according to Charles law absolute zero एक ऐसा temperature होता है जहां पर, अ, पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी एग्जैक्टली जीरो हो जाए। मतलब पार्टिकल्स का जो माइक्रोस्कोपिक व्यू होता है, हमें पता है कि पार्टिकल्स मुस्तकिल क्या कर रहे होते हैं, वाइब्रेट कर रहे होते हैं, और पार्टिकल्स के बीच में गैप्स होते हैं, भले वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैस हो, गैप्स होते हैं।
तो पार्टिकल की वेलोसिटी, पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी सिर्फ एक वाहिद temperature पर जीरो हो सकती है, और वो इसको हम क्या बोलते हैं, absolute, perfectly zero, perfectly zero. तो मैं कह दूंगा कि अगर मैं बात करूं, आ, celsius scale की, तो celsius scale पर जो एब्सोल्यूट की वैल्यू होती है उसको हम कहते हैं minus two seventy three degree Celsius, this is called absolute zero. अच्छा, Fahrenheit पर यह होता है minus four fifty nine point six seven degree Fahrenheit. अच्छा, इसको आप अप्रॉक्सीमेटली हम इसके बराबर रख देते हैं four sixty degree Celsius, sorry Fahrenheit, कभी कभी उसको ऐसे भी लिख देते हैं फोर सिक्सटी। जाहिर सी बात है फोर फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स को राउंड ऑफ करोगे तो क्या बन जाएगा, फोर सिक्सटी डिग्री Fahrenheit. Kelvin पर यह होता है जीरो kelvin, जीरो kelvin, ये ओके नहीं लिखा हुआ, ये लिखा हुआ है जीरो kelvin. तो जनाब सबसे बड़ा डिफरेंस इन स्केल्स के अंदर जो आ जाता है वो आ जाता है इनकी मार्किंग का, इनकी मार्किंग का, समझ रहे हैं। तो इसका अपर हंड्रेड, इसका लोअर जीरो, इसका अपर टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व, इसका लोअर थर्टी टू, इसका अपर थ्री सेवेंटी थ्री और इसका लोअर टू सेवेंटी थ्री। इसका मतलब आप यूं कह सकते हो कि जैसे आपको पता है ना कि water किस temperature पर बॉयल होता है, तो आप बोलते हैं यार water boils at hundred degree Celsius, है ना। पानी का, water का boiling पॉइंट क्या है, तो आप क्या बोलते हैं हंड्रेड, हंड्रेड कह रहे होते हैं बेसिकली ना। तो अब आप यूं भी कह सकते हो कि water का boiling पॉइंट क्या है, टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व डिग्री Fahrenheit, यानी कि Fahrenheit scale पर water बॉयल हंड्रेड पर नहीं होगा बल्कि दो सौ बारह, टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व डिग्री Fahrenheit. और इसी तरीके से अगर हम kelvin की बात करें तो kelvin scale पर water बॉयल होता है three seventy three point one five Kelvin पर। हाँ भाई, water फ्रीज कब होता है, water का freezing पॉइंट क्या है, तो आपने याद रखा होगा जीरो डिग्री Celsius, है ना। तो इसी तरीके से अब आप कह सकते हैं कि Fahrenheit पर जो water फ्रीज होगा वो किस temperature पर होगा, थर्टी टू डिग्री Fahrenheit पर, और kelvin पर किस पर होगा, टू सेवेंटी थ्री। तो हम बोलेंगे, आ, water freezes at zero degree Celsius, thirty two degree Fahrenheit and two seventy three point one five Kelvin. Water boils at hundred degree Celsius, two hundred and twelve degree Fahrenheit and three seventy three point one five Kelvin. बाकी ये आ गई बात किसकी, एब्सोल्यूट जीरो की। तो एब्सोल्यूट जीरो Celsius पे कितना होता है, माइनस टू सेवेंटी थ्री, यहां पर कितना है, minus four sixty degree Fahrenheit approximate round off करने के बाद, और यहां पर कितना आ रहा है, जीरो kelvin। इसी वजह से इस वाले स्केल का दूसरा नाम क्या है, एब्सोल्यूट जीरो, क्योंकि एब्सोल्यूट जीरो वाहिद इसी वाले स्केल में एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि ये वाहिद स्केल है जो कि नेगेटिव की तरफ नहीं जाता, यहीं पर आके स्टॉप हो जाएगा, बस सारे temperature यहां पर आके खत्म हो जाएंगे, एब्सोल्यूट जीरो, परफेक्टली जीरो। जबकि आप यहां पर चेक करो थर्टी टू के बाद जीरो भी आया होगा, जीरो के बाद नेगेटिव में जा रहा है, कहां तक जा रहा है, माइनस फोर सिक्सटी, सॉरी इसको हम क्या बोलेंगे, approximately equal to minus minus four sixty degree Fahrenheit. यहां चेक करो जीरो इसका मौजूद है और ये कहां तक जा रहा है, minus two seventy three degree Celsius तक। अच्छा एक चीज और बता दूं, आ, celsius scale में टोटल डिवीजन्स कितने होते हैं, टोटल डिवीजन्स, टोटल डिवीजन्स का मतलब ये नहीं कि आप यहाँ से लेकर यहाँ तक काउंट करेंगे, नहीं। टोटल डिवीजन्स का मतलब क्या होता है, लोअर और अपर पॉइंट के बीच में टोटल डिवीजन्स कितने आ रहे होंगे। जैसे जीरो से स्टार्ट हो रहा है, वन डिग्री आएगा, टू डिग्री आएगा, टेन डिग्री आएगा, फिफ्टी डिग्री आएगा। तो टोटल डिवीजन्स का मतलब किसी भी स्केल के टोटल डिवीजन्स का मतलब उसके लोअर पॉइंट से लेकर अपर पॉइंट के बीच में कितने डिवीजन्स आ रहे हैं। तो भाई अगर मैं काउंट करूं तो जीरो से लेकर हंड्रेड तक कितना बनेगा, हंड्रेड। तो इसका मतलब celsius scale में टोटल डिवीजन्स कितने होंगे, हंड्रेड। सो टोटल डिवीजन्स इस स्केल के आ जाएंगे हंड्रेड, है ना, इस स्केल के हंड्रेड आ जाएंगे। और अगर मैं इस वाले स्केल की बात करूं तो भाई थर्टी टू से टू वन टू तक काउंट करो या टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व में से थर्टी टू को माइनस करो तो आंसर आएगा वन एटी। तो इसमें टोटल डिवीजन्स आ रहे हैं वन एटी। मैं डिग्री Fahrenheit नहीं लगा रहा, ये तो हम डिवीजन्स बता रहे हैं। इसी तरीके से अगर मैं इसकी बात करूं तो अगर टू सेवेंटी थ्री से थ्री सेवेंटी थ्री तक काउंट करोगे तो कितने बनेंगे, ये आ गया हंड्रेड टोटल डिवीजन्स। तो सबसे लास्ट वाली लाइन के अंदर हमने लिखे हैं टोटल डिवीजन्स। तो Celsius में टोटल डिवीजन्स लोअर से अपर तक हंड्रेड होते हैं, Fahrenheit में टोटल डिवीजन्स लोअर से अपर तक वन एटी होते हैं, एमसीक्यूज में आता है अक्सर, और kelvin में लोअर से अपर तक टोटल डिवीजन्स हंड्रेड होते हैं। तो इसका मतलब आपको दो स्केल्स में सिमिलैरिटी नजर आ रही होगी इस सेंस में, एक Celsius में और एक kelvin में सिमिलैरिटी है। इन दोनों के total divisions lower to upper कितने होते हैं, हंड्रेड। ठीक है जनाब, इसको नोट कर लें, फिर हम चलते हैं इसकी कन्वर्जन्स की तरफ। तीनों स्केल्स में डिफरेंस पढ़ने के बाद अब चलते हैं इनकी कन्वर्जन्स की तरफ कि how to convert a scale into another scale. मतलब अगर आपको एक स्केल की वैल्यू गिवन हो तो उसको दूसरे स्केल में कन्वर्ट करने के लिए आपको एक फार्मूला चाहिए, आपको एक इक्वेशन चाहिए। तो वो फार्मूला कैसे बनता है, कैसे आता है, कैसे डेरिवेशन होती है उसकी, तो हम वो डिस्कस करने जा रहे हैं डिटेल के अंदर। अच्छा देखो, इस टॉपिक का मकसद है क्या। Let suppose हमारे पास तीन स्केल्स हैं, यह आ गया एक स्केल, यह आ गया दूसरा स्केल और यह आ गया तीसरा स्केल। ठीक है, यह आ गया इनके लोअर पॉइंट्स और यह आ गया इनके अपर पॉइंट्स जो अभी हमने पढ़े। Let suppose ये है celsius scale, ये वाला है Fahrenheit scales और ये वाला है kelvin scale. Celsius का लोअर हमने पढ़ा, Celsius का जो लोअर होता है वो होता है जीरो, इसका जो अपर होता है वो होता है हंड्रेड। Fahrenheit का लोअर होता है थर्टी टू और इसका होता है अपर टू वन टू, इसका kelvin का होता है टू सेवेंटी थ्री और इसका अपर होता है थ्री सेवेंटी थ्री। ये मैंने रफली जल्दी लिख दिया। अच्छा, ये बात तो हमें पता है। अब हमें किसी भी बीच में लेट सपोज आपसे कहा जा रहा है कि इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर कन्वर्जन करके दिखाओ। भाई मुझे नहीं पता इस पॉइंट पर temperature Celsius का कितना होगा, फिफ्टी हो सकता है, फोर्टी फाइव हो सकता है। तो सी डिग्री Celsius पर, यानी कि अगर हमें कोई भी वैल्यू Celsius पर गिवन हो और उसको कन्वर्ट करनी हो Fahrenheit में या kelvin के अंदर, तो कन्वर्ट करने के लिए आपको चाहिए formula. Celsius to Fahrenheit convert करने के लिए, Celsius टू Kelvin में कन्वर्ट करने के लिए, या यूं कह लो कि Fahrenheit टू Celsius में कन्वर्ट करने के लिए, Fahrenheit टू Kelvin में कन्वर्ट करने के लिए, Kelvin टू Fahrenheit में कन्वर्ट करने के लिए, Kelvin टू Celsius में कन्वर्ट करने के लिए। तो किसी भी एक वैल्यू, गिवन वैल्यू को किसी दूसरे स्केल में कन्वर्ट करने के लिए आपको चाहिए एक फॉर्मूला, एक इक्वेशन, तो इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जनाब स्टार्ट करते हैं। मैंने तीन पोर्शंस दोबारा बनाए हैं। एक पोर्शन में लिखा हुआ है किन दो इसको स्केल्स का जिक्र, एक में लिखा हुआ है celsius और Fahrenheit की कन्वर्जन यहां पढ़ लेंगे, एक में हम kelvin और Celsius की पढ़ लेंगे और एक में हम kelvin और Fahrenheit की पढ़ लेंगे। तो ये सारी कंडीशंस कवर हो जाएंगी। अच्छा, ये फॉर्मूला बनता कैसा है मैं आपको एक ग्राफ से समझाता हूं। चलें भाई गौर से देखिएगा ग्राफ। ये रहा हमारे पास एक ग्राफ, ठीक है। हम एक एक्सिस पर वैल्यू रख देते हैं Celsius की और एक एक्सिस पर हम रख देते हैं वैल्यू Fahrenheit की, ठीक है। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं इनके लोअर और हम तकरीबन सारे ग्राफ्स को स्टार्ट करेंगे लोअर और अपर पॉइंट से। तो मुझे पता है कि भाई Celsius का जो लोअर पॉइंट है वो होता है जीरो, ये आ गया Celsius का जीरो डिग्री, यानी कि जीरो डिग्री Celsius. अच्छा, जीरो डिग्री Celsius जब होता है तो Fahrenheit का आप याद रखें, Fahrenheit का लोअर पॉइंट क्या होता है थर्टी टू। तो भाई थर्टी टू लेट सपोज यहां पर कहीं मौजूद है, ये आ गया thirty two degree Fahrenheit, thirty two degree Fahrenheit. मैं इसको सिर्फ थर्टी टू लिख देता हूं, ये आ गया थर्टी टू Fahrenheit, ठीक है। तो जब Celsius जीरो डिग्री Celsius है, यानी कि जब Celsius की वैल्यू जीरो है तो Fahrenheit की वैल्यू कितनी थी थर्टी टू। अच्छा, अब इसी तरीके से हमें पता चला कि जब Celsius की वैल्यू थी हंड्रेड, यानी कि अपर पॉइंट ऑफ Celsius, तो Fahrenheit का जो अपर पॉइंट था वो क्या था टू वन टू डिग्री Fahrenheit. तो ये किस पॉइंट पर आके मैच कर जाएंगे, लेट सपोज ये पॉइंट मिला देते हैं हम लोग, ये आ गया ये पॉइंट, ये रहा। तो हमें पता चला कि जब Celsius की वैल्यू जीरो थी, जीरो डिग्री Celsius थी, तो Fahrenheit की थर्टी टू यहां पर आके मैच हो गए। जब Celsius हंड्रेड हुआ तो Fahrenheit टू वन टू था, तो आपने ये पॉइंट बना दिया, इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये बन गया, ठीक है। तो इस पॉइंट पर Celsius हंड्रेड है, इस पॉइंट पर Fahrenheit कितना है टू वन टू। तो एक काम ही करते हैं, इन दो लाइंस को हम मिला देते हैं। ये आ गई दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन, यानी कि आपने इन दोनों का मिला दिया और आपको एक स्लोप मिल गया, ठीक है। ये आपको एक स्लोप मिल गया और एक लाइन यहां पर बना देते हैं हम लोग, ये लोग एक्स एक्सिस वाली, ठीक है। अच्छा, अब हमें करना क्या है ये तो हमें पता है, हमें चाहिए अननोन। तो अननोन के लिए मैं बीच में कोई भी एक पॉइंट बना देता हूं। ये देखो बीच में एक पॉइंट हमारे पास ये रहा, इस पॉइंट पर Celsius की वैल्यू सी होगी, मुझे नहीं पता कितनी है, वही तो हमें फाइंड करना है। और इसी पॉइंट पर kelvin की जो वैल्यू होगी, सॉरी Fahrenheit की जो वैल्यू होगी वो होगी एफ। तो इस अननोन पॉइंट पर Celsius और Fahrenheit का हमें कन्वर्जन का फॉर्मूला चाहिए, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को फाइंड करने के लिए हम यहां पर यूज करेंगे सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज। याद रखें, मैं आपको पहले भी, मैं आपको इसको डिटेल में एक बात बता चुका हूं, जब मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया था सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के डेरिवेशन के अंदर एक पॉइंट ऐसा आया था जहां पर मैंने आपको सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज बताई थी। अभी भी मैं आपको जल्दी जल्दी में जो एक वो मतलब ओवरव्यू दे देता हूं किस किस तरीके से होगा। आपको यहां पर दो ट्रायंगल नजर आ रहे होंगे, एक आपको नजर आ रहा होगा ये छोटा वाला ट्रायंगल, ये देखो राइट एंगल ट्रायंगल, छोटा वाला ट्रायंगल, और एक आपको नजर आ रहा होगा ये बड़ा वाला ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल। ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, एक छोटा वाला ट्रायंगल और एक बड़ा वाला ट्रायंगल। ये दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर है या नहीं है? बिल्कुल सिमिलर है, क्योंकि दोनों के एंगल्स क्या है, एक ही है। तो अगर एंगल सेम होते हैं तो हम कहते हैं इसको सिमिलर ट्रायंगल्स। तो भाई सिमिलर ट्रायंगल में पता है क्या होता है, ये ये इसका परपेंडिकुलर और ये इसका परपेंडिकुलर, दोनों परपेंडिकुलर यानी कि दोनों के ट्रायंगल्स का हम परपेंडिकुलर का रेशो निकालते हैं और ये हमेशा बराबर आता है दोनों ट्रायंगल्स के किसी भी दो अलग साइड, यानी कि बेस की बात कर लेते हैं। तो इसकी बेस, इस वाले ट्रायंगल की बेस ये रही और इस बड़े वाले ट्रायंगल की बेस ये कंप्लीट वाली है। तो हम क्या करेंगे, सेम साइड्स का रेशो बराबर रखेंगे सेम साइड्स के रेशो के। तो जनाब सबसे पहले मैं काम ही करता हूं, इस वाले साइड की बात करता हूं, इस वाला साइड का नाम क्या है। तो जनाब अगर मैं इस साइड की बात करूं तो ये क्या कहलाएगा, ये देखो कंप्लीट कौन था, एफ, और ये कितना है 32, ये एफ है और ये 32 है। तो अगर मुझे ये चाहिए तो मैं क्या करूंगा, एफ में से 32 को माइनस कर दूंगा। तो देखें क्या बनेगा, अ, एफ माइनस 32 डिवाइडेड बाय, है ना, एफ माइनस 32, इस वाली साइड को डिवाइड करना है इस वाली साइड से, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर। तो इसका नाम क्या निकला, इस साइड का नाम निकला कि जब आप एफ में से, अ, 32 को माइनस कर देंगे तो ये क्या बचेगा, F minus thirty two divided by, हाँ भाई इस वाले साइड का नाम क्या होगा, तो आप ये देखें ये क्या लिखा हुआ है 212, ये पूरी वैल्यू क्या होगी 212, यहां से लेकर यहां तक 0 से 212, और इसके ना, इसकी वैल्यू क्या है 332। तो इसका मतलब जब आप 212 में से 32 को माइनस कर देंगे तो ये बच जाएगा, यानी कि इस वाले साइड का नाम क्या हो जाएगा 212 माइनस 32 इज इक्वल टू, ये तो हो गया परपेंडिकुलर के रेशो, एक परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय दूसरे वाले का परपेंडिकुलर। अब हम बात करते हैं बेसिस की। तो जनाब बेसिस, सबसे पहले इस बेस की बात करते हैं। इस बेस का नाम क्या होना चाहिए, इस बेस का नाम है सी माइनस जीरो, है ना। इस बेस का नाम क्या है, सी में से जीरो को माइनस कर दो तो इसका मतलब बन जाएगा c minus zero divided by, अच्छा हम डिग्री लगा देते हैं, डिग्री Fahrenheit डिग्री Celsius, है ना। अच्छा अब इस वाले की बात करते हैं, अगर मुझे, अ, इस वाले की बात करनी हो तो ये क्या बनेगा 100 माइनस जीरो, तो ये वाला साइड क्या है सी माइनस जीरो और ये वाला साइड क्या है 100 माइनस जीरो, तो ये आ गया 100 माइनस जीरो। ठीक है, थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व कैसे करते हैं, degree Fahrenheit minus 32 divided by, यहां पर क्या बच रहा है, 212 में से 32 निकालेंगे तो आपके पास बचेगा 180, 180 इज इक्वल टू, ऊपर डिग्री Celsius में से जीरो निकालो तो सिर्फ यही बच जाएगा और अपॉन में 100 माइनस जीरो क्या बचेगा, सिर्फ 100 बचेगा। ऐसा है। अच्छा जब आप इनकी कैंसिलेशन करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन हो जाएगा और यहाँ पर टू नाइन ज़ा एटीन, तो आपको फाइनल जो फॉर्मूला मिलेगा वो मिलेगा degree Fahrenheit minus thirty two divided by, यहाँ पर अपॉन में क्या है 9 is equal to degree Celsius divided by, और यहाँ पर अपॉन में क्या बचा 5। जनाब ये बन गया हमारा सबसे पहला फॉर्मूला। मैं चेक कर लूं कि ये स्क्रीन में आ रहा है कंप्लीट या नहीं आ रहा, ठीक है लिखा हुआ है, सही आ रहा है बिल्कुल। तो ये बन गया सबसे पहला फॉर्मूला हमारा conversion of Celsius and Fahrenheit. ये वाला फॉर्मूला हम यूज करते हैं। अगर आपको Celsius की वैल्यू गिवन है, Fahrenheit की फाइंड करनी है, तो 9 को डिवाइड से मल्टीप्लाई में भेज दो और माइनस से प्लस में भेज दो। Fahrenheit गिवन है, Celsius फाइंड करनी है, सिर्फ यहां पर 5 को डिवाइड से वहां मल्टीप्लाई में भेज दो। तो ये आ गया हमारे पास सबसे पहला फॉर्मूला किसका, conversion of Celsius and Fahrenheit. इसी तरीके से अब जरूरी नहीं है कि हम, हम लोग बार बार जो है वो ग्राफ बनाएं। तो ग्राफ बनाने के बाद आपको एक बात पता चल गई यहां पर, वो बात पता है क्या चली है, आपने एक फॉर्मूला बनाने के लिए जनरल कंडीशन यूज करनी है। जनरल पता है क्या लिखना है, स्केल माइनस लोअर पॉइंट, सुनना गौर से, कोई भी scale, scale minus lower point divided by total divisions, ये टोटल है ना, 180 डिवीजन्स क्या आते हैं Fahrenheit के total divisions, is equal to, देखो scale minus lower point, Celsius का लोअर पॉइंट 0 और डिवाइडेड बाय टोटल डिवीजन्स, है ना। इसका मतलब किसी भी दो स्केल्स के कन्वर्जन का आपको एक जनरल फॉर्मूला बता रहा हूं, इसको नोट कर लीजिएगा, कभी भूल जाएं तो बड़ा काम आएगा। फॉर्मूला क्या बनेगा, general formula, scale minus lower point, lower fix point divided by total divisions, उस स्केल के टोटल डिवीजन्स, और इसको बराबर रखना है, ये बराबर आएगा किसके, दूसरा भी सेम होगा, scale minus lower point, lower fixed point, obvious सी बात है, लोअर फिक्स्ड पॉइंट, और डिवाइड करेंगे दूसरे स्केल के टोटल डिवीजन से, टोटल डिवीजन्स। इसको अप्लाई करके चेक करते हैं। भाई जनाब ये बन गया हमारे पास जनरल फॉर्मूला, इसको नोट कर लो, काम आएगा बहुत। किसी भी दो स्केल्स की कन्वर्जन करनी हो और फॉर्मूला भूल जाओ तो भाई ये फॉर्मूला आपको याद दिला देगा, ठीक है। और ये फॉर्मूला बना कहां से, ये मैंने आपको ग्राफ में से समझाया। तो जब भी किसी भी ग्राफ को अप्लाई करोगे ना इस तरीके से, जैसे मैंने आपको समझाया, आपको हमेशा ये फॉर्मूला मिलेगा, जनरली हमेशा ये मिलेगा, आप प्रैक्टिस करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब जरूरी नहीं है कि मैं ये ग्राफ यहां पर भी बनाऊं, ये ग्राफ यहां पर भी बनाऊं, हम डायरेक्ट फॉर्मूला लिखेंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला लिखेंगे, ठीक है। सबसे पहले काम ही करते हैं, अगर मैं इसी फॉर्मूले को अप्लाई करूं Celsius और kelvin के लिए, लेट्स सपोज Celsius और kelvin के लिए, तो मैं एक तरफ लिखूंगा Celsius की वैल्यूज और एक तरफ लिखूंगा kelvin की वैल्यूज। इसी फॉर्मूले को अप्लाई करने जा रहे हैं। सबसे पहले स्केल कौन सा है, Celsius, तो डिग्री Celsius माइनस Celsius का लोअर पॉइंट क्या होता है, जीरो, डिवाइडेड बाय Celsius में टोटल डिवीजन कितने होते हैं, ये आ गए 100, is equal to left sorry right side पर दूसरा स्केल, दूसरा स्केल कौन सा है, हेडिंग में kelvin. अच्छा स्केल में से, यानी कि स्केल कौन सा है, kelvin, माइनस करो इसका लोअर क्या होता है kelvin का, 273 लोअर, डिवाइड कर दो, kelvin में टोटल डिवीजन कितने होते हैं, ये आ गए 100, तो 100 से 100 कैंसिल कर दो, सी में से 0 गए, 0 बचेगा, तो degree Celsius is equal to Kelvin minus 273। ये बन गया Celsius का और kelvin का कन्वर्ट, कन्वर्ट करने का फॉर्मूला, आपको याद भी होगा ये। और अगर kelvin की फॉर्म में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, degree Celsius plus 273 is equal to Kelvin, ये बन गया kelvin का फॉर्मूला, है ना। सो kelvin इनटू Celsius या Celsius इनटू Kelvin, ये आपको ये वाला याद होगा, Celsius प्लस 273 वाला, है ना। तो ये फॉर्मूला कहां से बना, इस जनरल वाले फॉर्मूले से बना, समझ आई बात। तो ये जनरल फॉर्मूला याद रख लो, यही जनरल फॉर्मूला है। किसी भी दो स्केल्स की कन्वर्जन करनी हो, इसी फॉर्मूले को बनाकर आप कोई भी फॉर्मूला बना सकते हैं। लास्ट कंडीशन रह गई, और वो कंडीशन क्या है, Fahrenheit और kelvin की। इसको भी करके जान छुड़ा लेते हैं, ठीक है। तो मैं एक तरफ रख देता हूं Fahrenheit की वैल्यूज। तो Fahrenheit की सबसे पहले Fahrenheit scale माइनस Fahrenheit का लोअर पॉइंट। तो जनाब Fahrenheit scale माइनस Fahrenheit का लोअर पॉइंट क्या था, 32, डिवाइडेड बाय Fahrenheit में टोटल डिवीजन्स कितने आते हैं, Fahrenheit में आते हैं 180 इज इक्वल टू इक्वल। दूसरा स्केल कौन है, kelvin. हाँ भाई, kelvin का नाम लिख दो पहले, kelvin scale है, माइनस कौन है, kelvin का लोअर पॉइंट क्या होता है, 273, डिवाइडेड बाय kelvin में टोटल डिवीजन्स कितने होते हैं, पता चला हमें 100 होते हैं। चलो कैंसिलेशन कर देते हैं, 0 0 कैंसिल, 2 5 ज़ा 10 और 2 9 ज़ा 18, क्या बनेगा, degree Fahrenheit minus 32 divided by upon में क्या बचा हुआ है, 9 इज इक्वल टू यहां क्या बचा हुआ है, के माइनस 273 डिवाइडेड बाय और अपॉन में क्या बचा हुआ है, 5। ये बन गया फॉर्मूला Fahrenheit टू kelvin और kelvin टू Fahrenheit का फॉर्मूला। तो जनाब ये कंडीशन थी हमारे पास, ये सेपरेटर लगा देता हूं, ये इसका अलग है और ये इसका ये अलग आ गया। ये जनरल फॉर्मूला है, ये है जनरल फॉर्मूला। और ये फॉर्मूला कहां से बनाया, ये हमने बनाया ग्राफ्स में। तो मैं आपको एक टास्क दे रहा हूं, इस टास्क को पूरा कर लेना। और टास्क क्या है आपके पास भाई, टास्क ये है कि आप जिस तरीके से मैंने आपको ग्राफ समझाया ना Celsius और Fahrenheit का, बिल्कुल इसी तरीके से आप यही ग्राफ बनाइएगा kelvin और Celsius के लिए और Fahrenheit और kelvin के लिए। फॉर्मूला आपके सामने लिख दिया मैंने। ये वाला फॉर्मूला आप यूज करेंगे जब कन्वर्जन की बात आएगी Fahrenheit और Celsius की, ये वाला आप जब यूज करेंगे जब Celsius और kelvin की, और ये वाला फॉर्मूला जब यूज करेंगे जब आप इसके सामने बात आएगी Fahrenheit और kelvin की। तो जनाब ये नोट करें, फिर आगे चलते हैं। एक लास्ट चीज़ मैं आपको और बताता चलूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट, इसको भी ध्यान में रखिएगा, ये आपको अक्सर जो है वो न्यूमेरिकल्स में या एमसीक्यूज में काम आएगी, ठीक है। और वो बात क्या है, इसको गौर से सुनें। देखें हमारे पास तीन स्केल्स मौजूद हैं। मैं तीनों एक दोबारा एक रफली जल्दी से बना देता हूँ। ये आ गए हमारे पास तीन स्केल्स, ये आ गए तीनों के लोअर फिक्स पॉइंट और ये आ गए तीनों के अपर फिक्स पॉइंट। अगर ये celsius scale है, अगर ये Fahrenheit scales है और अगर ये kelvin scale है तो इनके लोअर पॉइंट्स क्या होंगे, जीरो और इसका अपर हो जाएगा हंड्रेड। Fahrenheit का लोअर थर्टी टू और Fahrenheit का अपर टू वन टू, Kelvin का लोअर टू सेवेंटी थ्री और इसका अपर थ्री सेवेंटी थ्री Kelvin, ठीक है। अच्छा, अब बात हो रही है चेंज की। याद रखिएगा Celsius और kelvin के टोटल डिवीजन सेम है, गौर से सुनना। जीरो से लेकर हंड्रेड तक टोटल डिवीजन हंड्रेड आ रहे हैं, 273 से 373 तक टोटल डिवीजन्स 100 आ रहे हैं। इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि जितना चेंज celsius scale में आता है उतना ही चेंज kelvin scale में आता है। मतलब ये ऐसा है कि अगर celsius scale में temperature 10 डिग्रीज बढ़ा तो याद रखिएगा kelvin scale के अंदर भी temperature 10 बढ़ेगा, यानी कि इसका जीरो बराबर है इसका 273 के, तो इसका 10 बराबर होगा इसके 283 के, है ना, इसका 20 बराबर होगा इसके 293 के। मतलब जितना temperature Celsius इसमें स्केल में बढ़ेगा, लेट्स सपोज अगर उसमें 10 डिग्रीज बढ़े, celsius scale में 10 डिग्रीज बढ़े, तो इसके अंदर भी चेंज कितना आएगा, 10 kelvin का। अगर इसमें 50 डिग्री, अ, temperature डिक्रीज हुआ तो इसके अंदर भी 50 kelvin temperature डिक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि Celsius और kelvin के अंदर जो temperature में चेंज आता है वो एग्जैक्ट अमाउंट के साथ आता है, क्योंकि इन दोनों के लोअर अपर तक के जो टोटल डिवीजन है वो क्या है, वो सेम है। तो इस पॉइंट को आप पता है कैसे लिखेंगे, इस पॉइंट को आप लिखेंगे, अ, चेंज इन temperature ऑफ, या इसको सिंपल लिख दो, change in temperature, change in temperature change in Kelvin is exactly equal to temperature change in Celsius. ये बात ध्यान में रखिएगा, ये पॉइंट मैं हाईलाइट कर रहा हूं, इसको याद रखिएगा। तो जितना चेंज kelvin scale में आता है temperature का, एग्जैक्टली उतना ही चेंज celsius scale में आएगा temperature का। अगर celsius scale में 1 डिग्री बढ़ा तो kelvin scale में 1 kelvin बढ़ जाएगा। अगर इसमें चेंज आया 50 डिग्री Celsius का तो इसमें भी चेंज आएगा 50 kelvin का। मैं 50 डिग्री Celsius 50 kelvin के बराबर नहीं कह रहा, मैं 50 डिग्री Celsius 50 kelvin के बराबर नहीं कह रहा, इट इज नॉट इक्वल। मैं ये नहीं कह रहा कि Celsius का 50 डिग्री Celsius 50 kelvin के बराबर नहीं, मेरी बात समझो। मैं कह रहा हूं कि अगर 50 डिग्री Celsius चेंज इसमें आया, मतलब 0 से लेकर 50 तक temperature पहुंच गया, तो डिग्री कितना ची-, कितना चेंज आया, 50 का चेंज आया ना, तो उतना ही चेंज kelvin में आता है। तो 273 में आप 50 को ऐड कर देंगे, समझ रहे हैं। तो भाई चेंज इन temperature Celsius का हमेशा बराबर होता है चेंज इन temperature Kelvin के, ये बात ध्यान में रखिएगा। अच्छा, अब अगर हम बात करें Fahrenheit की, तो देखो Fahrenheit में ऐसा नहीं है। इसमें टोटल डिवीजन्स कितने आ रहे हैं, इसमें टोटल डिवीजन्स आ रहे हैं 100, 100 यहां से लेकर यहां तक टोटल डिवीजन्स 100 है। इसमें कितने आ रहे हैं, 180 डिवीजन्स यहां से लेकर यहां तक, ठीक है। इसमें भी कितने आ रहे हैं, 100 डिवीजन्स यहां से लेकर यहां तक। तो इसका हर एक डिग्री इसके हर एक kelvin के बराबर है, लेकिन इसका एक डिग्री इसके एक Fahrenheit के बराबर नहीं होगा, क्योंकि इसमें डिवीजन्स 100 हैं और इसमें डिवीजन्स 180 हैं। तो याद रखिएगा, अगर, अब सुनो गौर से मेरी बात, अगर Celsius में 1 डिग्री Celsius बढ़ेगा ना, तो याद रखिएगा Fahrenheit के अंदर 1.8 डिग्री Fahrenheit बढ़ेगा। 1 डिग्री नहीं बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, 1.8 डिग्री Fahrenheit, ठीक है। अब गौर से सुनना, अगर Celsius में चेंज इन temperature, अगर Celsius में चेंज इन temperature आया 1 डिग्री Celsius, तो याद रखिएगा चेंज इन temperature Fahrenheit में कितना होगा, 1.8 डिग्री Fahrenheit.
ये बात ध्यान में रखिएगा, इसका रेशो आ रहा है 1.8 डिग्री का, मतलब जो है रेशो आएगा। तो याद रखिएगा हर एक डिग्री Celsius बढ़ने से Fahrenheit में कितना चेंज आता है, 1.8। देखो ना 100 और 180 का, 180 को अगर मैं 100 से डिवाइड कर दूं क्या बनेगा, 1.8। तो 1.8 याद रखिएगा। तो इसका 1 डिग्री Celsius बढ़ना, इसका 1.8 डिग्री Fahrenheit बढ़ना, इसका 10 डिग्री Celsius बढ़ना, तो 10, अब देखो मैं यहां पर लिखता हूं भाई, अगर चेंज इन temperature, अगर चेंज इन temperature 10 डिग्री Celsius है, है ना, तो चेंज इन temperature जो है वो जाहिर सी बात है 1.8 से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा 10 को, है ना, 10 से, तो क्या बनेगा 18, 18 डिग्री Fahrenheit. तो याद रखिएगा अगर celsius scale में चेंज आया 10, 10 डिग्री Celsius का, तो Fahrenheit में 10 नहीं आएगा बल्कि 10 मल्टीप्लाई बाय 1.8, क्योंकि हर एक डिग्री बढ़ने से 1.8 बढ़ेगा। तो 1.8, 1.8, 1.8, 10 टाइम्स कितना बनेगा, 18 डिग्री Fahrenheit, 18 डिग्री Fahrenheit. इसी तरीके से अगर celsius scale में चेंज आया 100 डिग्री Celsius का, चेंज 100 डिग्री Celsius का, तो इसमें चेंज कितना आएगा, 100 मल्टीप्लाई बाय 1.8, तो कितना बनेगा 180, इसका बनेगा 180। हो गया प्रूफ। तो अगर 0 से लेकर 100 तक जाएगा temperature Celsius में, तो इसका temperature 32 से कहां तक पहुंच जाएगा, 212, मतलब चेंज कितना आया 180। तो इसका चेंज 100, तो इसका चेंज 180, इसका चेंज 10 तो इसका चेंज 18, इसका चेंज 1 तो इसका चेंज 1.8 डिग्री Fahrenheit. तो यहां से हमें पता चला, अच्छा जो मैंने बात Celsius और Fahrenheit की बताई ना चेंज वाली, ये एग्जैक्टली सेम है kelvin की। Kelvin का एक डिग्री बढ़ना यानी कि एक kelvin बढ़ना और इसका 1.8 बढ़ना, kelvin का 10 kelvin बढ़ना चेंज होना और इसका 18 डिग्री Fahrenheit चेंज होना, kelvin का 100 kelvin बढ़ना या चेंज होना और इसका 180 डिग्री Fahrenheit चेंज होना। तो इसका मतलब, अ, इन तीनों स्केल्स में जो चेंज आना सेम है वो Celsius का और kelvin का है। समझ रहे हैं, चेंज की बात कर रहा हूं मैं, ये बात ध्यान में रखिएगा, चेंज की, मैं स्केल्स को इक्वल नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं चेंज की। तो जितना चेंज Celsius में आता है उतना ही चेंज kelvin में आता है, और Celsius में जितना चेंज आता है उतना चेंज Fahrenheit में नहीं आता, बल्कि वहां पर एक फैक्टर आ जाता है 1.8 का, 1.8 का, क्योंकि इसके टोटल 100 और इसके टोटल 180 डिवीजन है। तो बड़ा स्केल कौन सा हो गया Celsius, और छोटा स्केल कौन सा हो गया 180, क्योंकि उसके 100 इसके 180 के बराबर है, उसके 100 इसके 180 के बराबर है। समझ आई बात? तो जनाब ये थी कहानी, अ, scales of temperature की। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गई होगी। अ, सबसे पहले हमने scales of temperature को पढ़ा, उसका इंट्रोडक्शन पढ़ा कि तीनों में फ़र्क क्या है, उनकी मार्किंग का फ़र्क क्या है, उनके पॉइंट्स का फ़र्क क्या है। उसके बाद हमने कन्वर्जन सीखी, कन्वर्जन के फॉर्मूला बना दिए, है ना। फॉर्मूला तीनों बनाने के बाद और सबसे लास्ट में मैंने आपको पॉइंट बता दिया किसका, इनके चेंज आने का। तो उम्मीद करता हूं आपकी जो है वो scales of temperature से रिलेटेड जो है वो कंफ्यूजन्स दूर हो गई होंगी और आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। आ, अगर हो गए कॉन्सेप्ट्स क्लियर, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। अपना ख्याल रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.